नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। क्या दुनिया वर्ल्ड world war 3 की तरफ बढ़ रही है? जिस तरीके से जो टर्की है उसने सीरिया पे अटैक किया है, कुर्दों पे अटैक किया है, उसके बाद से तनाव बढ़ गया है। मिडिल ईस्ट में तो तनाव बढ़ा ही बढ़ा है, अमेरिका, जर्मनी और फ्रांस जो है इसमें आगे आए हैं। सबसे ज़्यादा जो तुर्की है, टर्की है, जो भी कह लीजिए, उसको हथियारों की सप्लाई करता है वो जर्मनी करता है। और जर्मनी और फ्रांस दोनों ने ये ऐलान किया है कि अब वो हथियारों की आपूर्ति पे बैन लगाने जा रहे हैं। उधर इंग्लैंड ने भी बात की है टर्की से, और इधर अमेरिका ने भी कहा है कि जो है हम इस पे जो है प्रतिबंध लगा सकते हैं तुर्की पे। दरअसल झगड़े की जो जड़ है वो है अमेरिका की नीति। अमेरिका ने क्या किया कि सीरिया में आईएस से मुकाबला करने के लिए कुर्दों को उकसाया, अपने साथ जोड़ा और वहाँ पे अभियान चलाया। कुर्दों ने उसमें उनका साथ दिया, लेकिन आ, सीरिया से निकलने के लिए अमेरिका ने कुर्दों को उनके भगवान भरोसे छोड़ दिया, उनके किस्मत पे छोड़ दिया। और इधर टर्की जो है, चूँकि टर्की में भी कुर्द हैं और ऑलरेडी मानता है टर्की कि कुर्द उसके लिए समस्या खड़ी कर रहे हैं, लिहाजा जैसे ही अमेरिका ने अपनी सेना को सीरिया से हटाया, उसने जो है बमबारी शुरू कर दी। और कुर्दों ने आप क्या किया, उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा, डेढ़ सौ के आसपास लोग वहाँ मारे गए हैं, तो सीरिया की सेना से हाथ मिला लिया और सीरिया के साथ के साथ हाथ मिलाने के बाद वो वहाँ पे जंग लड़ रहे हैं। वहाँ पे बमबारी लगातार हो रही है। डेढ़ लाख के आसपास लोग वहाँ से हटाए जा चुके हैं। अभी साढ़े चार पाँच लाख के आसपास लोग कहा जा रहा है कि फंसे हुए हैं, उनको निकालना है। अब इस वजह से उधर से संयुक्त राष्ट्र संघ की भी प्रतिक्रिया आई है और उसने भी इस बात पे चिंता जताई है, यानी कि जो तुर्की ने कार्रवाई की है उसको लेकर के। तो भारत ऑलरेडी पहले ही निंदा कर चुका है। तो फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, अमेरिका हो गया, भारत हो गया और संयुक्त राष्ट्र संघ हो गया, इतने जो है टर्की की कार्रवाई का अभी तक विरोध कर चुके हैं और टर्की से एहतियात और संयम बरतने की बात हो रही है। और टर्की ये भी दावा कर रहा है कि उसने वहाँ के एक पोर्शन पे अपना कब्जा कर लिया है। तो यदि ये हमले नहीं रुकते हैं और अमेरिका और जितने पश्चिमी देश उस पर प्रतिबंध लगाते हैं, तो एक तरह से जो सीरिया में लग रहा था कि शायद शांति हो जाएगी, शांति हो जाएगी, वो तनाव और ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो दो अखाड़े एकदम साफ साफ से बनते हुए से दिख रहे हैं, एक सीरिया और दूसरा जिस तरह से सीरिया से अमेरिका निकला, ठीक उसी तरह से वो अफगानिस्तान से भी निकलना चाहता है। उसके तेरह चौदह हज़ार वहाँ पर सेना है। और अभी जो इमरान खान गए हैं ईरान के यात्रा पे और उसके बाद वो सऊदी अरबिया पहुंच रहे हैं, पाक जो अमेरिका है या वो पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान समस्या से निपटने में यूज करना चाहता है। वो ये चाहता है कि अफ़गानिस्तान जो है तालिबान पे जो है दबाव बढ़ाए, क्योंकि माना ये जाता है कि अफ़गानिस्तान के तालिबानियों पे पाकिस्तान का दबाव है, प्रभाव है, तो वो बढ़ाए तब जाके अमेरिका थोड़ी उसकी हेल्प करेगा। क्योंकि आईएमएफ से जो सिक्स बिलियन डॉलर का उसे पैकेज मिला है, बेल आउट पैकेज मिला है, बिना अमेरिका के इशारे पे जो है आईएमएफ नहीं दे सकता। वैसे भी आपने खबर सुनी होगी कि संयुक्त राष्ट्र संघ की माली हालत बहुत ख़राब है, आर्थिक स्थिति, वहाँ पे खर्चों में कटौती हो रही है, सैलरी देने के लिए पैसे नहीं है और अमेरिका सबसे बड़ा फंडिंग का सोर्स है जो भी वहाँ संयुक्त राष्ट्र संघ है या आईएमएफ भी, भी उसका से रहता है। तो ये पूरी परिस्थितियाँ बन रही है सीरिया की और अफ़गानिस्तान की। दोनों जगह से अमेरिका निकलना चाहता है, एक जगह से निकल गया है, दूसरी जगह से निकलना चाहता है और जैसे ही वो निकल रहा है वहाँ पे जो है धमाके और लड़ाई शुरू हो जा रही है। अफ़गानिस्तान में भी इसी बात का डर है कि जैसे ही अमेरिका निकलेगा तालिबानी वहाँ पे हमला शुरू कर देंगे। वैसे तो उसके रहते हुए भी हमला करता है, लेकिन तालिबानी उसके पे हमला शुरू कर देंगे तो फिर ये है आसान क्षेत्र एक तरह से बन जाएगा। इसमें पाकिस्तान की महत्वपूर्ण भूमिका होने जा रही है, भारत की भूमिका पहले से ही है। तो देखते हैं कि ये जो सीरिया पे अटैक टर्की ने किया है या लगातार जो कर रहा है, ये कौन सा रुख अख्तियार करता है। एक चीज़ और बता दें कि भारत इसमें चुप नहीं रहेगा, क्योंकि पहले ही वो टर्की और मलेशिया को लेकर के निशाना साध चुका है और अब जब दिखेगा कि टर्की घिर रहा है तो भारत उसे और घेरने की कोशिश करेगा। तो इस खबर पे भी हम नज़र बनाए हुए हैं, जो भी अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।